सात्यों स्वामी विवे कानन जी कहते थे कि हमारे युवा, हमारी युवाओं को आगे आकर राष्ट्र का भाग विधाता बनना चाहिए इसलिए ये आपकी जिम्मेदारी है कि भारत के भविष्य का नेत्रुत्व करें और आपकी ये जिम्मेदारी देश की राजनीती को ले करके भी है क्योंकि राजनीती, पॉलिटिक्स, देश में सार्थक बढ़लाव लाने का एक ससक्त माध्यम है हर छेत्र की तरह, पॉलिटिक्स को भी युवाओं की बहुत ज़्यादा जरुरत है नई सोच, नई उर्जा, नए सपने, नया उमंग, देश की राजनीती को इसकी बहुत जरुरत है जात्यों, पहले देश में ये धारणा बन गई थी, कि अगर कोई उवक राजनीती की तरफ रुख करता था, तो गर वाले कहते थे, कि अब बच्चा बिगड रहा है क्योंकि राजनीती का मतलब ही बन गया था, जगड़ा, फसा, लू, खसो, प्रस्चा चार, नजाने क्या-क्या लेबल लग गए थे लोग कहते थे, कि सब कुछ बदल सकता है, लेकिन सियासत नहीं बदल सकती लेकिन आज, आप देखिये, आज देश की जनता, देश के नागरीक इतने जागरूप हुए हैं कि राजनीती में वो इमानदार लोगों के साथ खड़े होते हैं, इमानदार लोगों को मोका देते हैं देश की सामान ने जनता, इमानदार, समर्पिद, सेवा भावी, राज लीती में आये हुए लोगों के साथ डटकर के खड़ी रहती है, और परफर्बंस, आज की राज लीती की पहली अनिवार्य सर्त होती जा रही है, और देश में जो जागरुकता आई है उसने दबाव पैदा किया है, ब्रस्टाचार जिनकी लिगसी थी, उनका ब्रस्टाचार ही आज, उन पर बोज बन गया है, और ये देश के सामान्य नागरी की जागरुकता की ताकत है, वो लाग कोशिसों के बाद भी इससे उभर नहीं पा रहे हैं, देश अब इमानदारों को प्यार दे रहा है, इमानदारों को आशिजवात दे रहा है, उमानदारों के साथ अपनी ताकत खड़ी कर देता है, अपना विश्वास दे रहा है, अब जन्रति दिदी भी ये समझने रगे हैं कि अगले चुनाव में जाना है तो सीवी स्ट्रांग होने चाहिए कामों का हिसाब पुक्ता होना चाहिए लेकिन साथियों कुछ बदलाव अभी भी बाकी है और ये बदलाव देश के युवाओं को आपको ही करने हैं लोग तंत्र का एक सबसे बड़ा दुश्वन पनप रहा है और वो है राजनीतिक मौशवाद राजनीतिक मौशवाद देश के सामने ऐसी ही चुनोती हैं जिसे जड़ से उखाडना है ये बात सही है कि अब केवल सरनेम के सारे चुनाव जीतने वालों के दिन लदने लगे हैं लेकिन राजनीति में वोशवाद का ये रोग अभी पूरी तरह समाप तो नहीं हुआ है अभी भी ऐसे लोग है जिनका विचार जिनका आचार जिनका लक्ष सब कुछ अपने परिवार की राजनीति और राजनीति में अपने परिवार को बचाने काई है साथियों ये राजनीतिक मोशवाद लोग तंत्र में एक नए रूप के तानासाई के साथ ही देश पर अक्षमता का बोज भी बढ़ा देता है राजनीतिक मोशवाद नेशन फर्स के बजाएं तिरब मैं और मेरा परिवार इसी भावना को मजबूत करता है ये भारत में राजनीतिक और सामाजिक करप्षन का भी एक बहुत बड़ा कारण है वह उस्वाद की जगह से आगे बड़े लोगों को लगता है कि अगर उनकी पहले की पीडियों के करप्षन का हिसाब नहीं हुआ तो उनका भी कोई कुछ नहीं भी कार सकता वो तो अपने घर में ही इस प्रकार के विक्रुत उधार भी देखते हैं इसलिए ऐसे लोगों का कानून के प्रती न सम्मान होता है न कानून का उनको डर भी होता है साथियों इस थिती को बदलने का जिम्मा देश की जागरुकता पर हैं देश की युवाप पीड़ी पर हैं और रास्त्रयाम जाग्रयाम व्याम इसी मंत्र को लेकर के जीना है आप राज लीती में ज़्यादा ज़्यादा संख्या में आएं बढ़ चड़कर के हिस्सा ले लेना पाना बनने के इरादे से नहीं कुछ कर गुजरने के इरादे से आईए आप अपनी सोच अपने वीजन को लेकर आगे बढ़ें एक साथ मिलकर के काम करें जुटकर के काम करें डटकर के काम करें याद रखेंगा जब तक देश का सामानी हुआ राजनीती में नहीं आएगा बौश बात का ये जहर इसी तरह हमारे लोक तंत्र को कमजोर करता रहेगा इस देश के लोक तंत्र को बचाने के लिए आपका राजनीती में आना जरूरी है और ये जो लगातार हमारे युवा विभाग के द्वारा मौक संसत के कारकम चलाए जा रहे हैं देश के विशहों पर युवा मित्र मिलकर के चार चर्चा करें देश के युवाओं को भारत के सेंटर हॉल तक लाया जाए इसके पीशे मकसद भी यही है कि देश की नई उवापीड़ी को हम तयार करें ताकि वो हमारे साथ आने वाले दिनों में देश का नेत्रूत्व करने के लिए आगे आएं आगे बढ़े आपके सामने स्वामी विवेकन जयता महान मारदर्शक है उनकी प्रेणा से आप जैसे युवा राजनीती में आएंगे तो देश और भी मजबूत होगा